हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा चार में आज हमारा विषय है पर्यावरण अध्ययन और पाठ का नाम नंदिता मुंबई में। तो चलिए मिलकर इस worksheet को हल करते हैं। पहला है रिक्त स्थान भरिए। नंदिता मुंबई शहर में अपनी माताजी का उपचार कराने आई थी। नंदिता के मामा के घर के पास का शौचालय बहुत गंदा था। वह उसमें से बदबू आ रही थी। नंदिता की मम्मी मामी पास की इमारत के घरों में बर्तन मांजती थी, वह सफाई का काम करती थी। प्रश्न दो, नंदिता ने बबलू के घर का नल क्यों बंद किया? इसका उत्तर होगा, नंदिता ने देखा कि बबलू के घर का नल खुला छोड़ दिया है और बहुत सारा पानी भी बेकार हो गया है, इसलिए नंदिता ने नल बंद कर दिया। प्रश्न तीन, बूझो पहेली। बड़ी इमारत में मैं हूँ लगती, लोहे के पिंजरे के जैसी दिखती, पंखा बल्ब और घंटी भी है लगी, बस बटन दबाओ ऊपर मंजिल पर पहुँच जाओ। तो इसका उत्तर होगा लिफ्ट। प्रश्न चार, उपरोक्त चित्र में क्या दर्शाया गया है? उपरोक्त चित्र में दर्शाया गया है कि कुछ औरतें पानी के ऊपर झगड़ा कर रही हैं। यह परिस्थिति नंदिता के गांव से कैसे अलग है? नंदिता के गांव में लोग तालाब व कुओं से पानी भरते हैं और पानी के ऊपर झगड़ा भी नहीं करते। इस समस्या को दूर करने हेतु आप सुझाव दीजिए। इस तरह की परिस्थिति ना पैदा हो इसके लिए सभी को एक लाइन में आकर पानी भरना चाहिए और संयम से काम लेना चाहिए। प्रश्न पाँच, यहाँ पर हमें दो चित्र दिखाए गए हैं। ऊपर दिए गए दोनों चित्रों क व ख में से क्या आप ये बता सकते हैं कि नंदिता के मामा का घर कौन सा है व बड़ा घर कौन सा है? तो हम देखते हैं, एक चित्र है ये चित्र क और दूसरा है ख। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, ऊपर दिए गए चित्रों में चित्र क नंदिता के मामा का घर है, दोनों चित्रों में चित्र ख बड़ा घर है।
जीवन कौशल, प्राथमिक सहायता। प्राथमिक सहायता किसी बीमारी या चोट के लिए प्रारंभिक देखभाल का प्रावधान है। यह आमतौर पर किसी भी व्यक्ति के द्वारा किसी बीमार या घायल व्यक्ति को किसी अस्पताल में या चिकित्सक के पास पहुँचाने तक दी जाती है। प्राथमिक चिकित्सा का मुख्य उद्देश्य इलाज करना नहीं है, बल्कि तब तक सुरक्षा सुनिश्चित करना है जब तक कि रोगी या प्रभावित व्यक्ति विशेष को उपचार नहीं मिल पाता। प्रश्न एक, प्राथमिक चिकित्सा डिब्बे में रखी जाने वाली कुछ वस्तुओं के नाम लिखिए। तो इसका उत्तर हम लिख सकते हैं बैंडेज, एंटीसेप्टिक क्रीम, कैंची, thermometer, balm, anti allergic cream, Electral आदि। प्रश्न दो, माना कि आप खेल के मैदान में खेल रहे हैं और तभी आपके आसपास कोई बच्चा गिर जाता है और उसका घुटना छिल जाता है, तो आप उसे क्या प्राथमिक सहायता या उपचार देंगे? तो आप इसका उत्तर लिख सकते हैं, ऐसे में मैं खरोच को साफ करके उस पर कोई एंटीसेप्टिक क्रीम लगाऊंगा।
उत्तरी दिल्ली नगर निगम कोरोना जागरूकता अभियान। कोरोना से बचाव के लिए हमेशा फेस मास्क पहनें, हाथों को साबुन व पानी से बार बार धोते रहें, भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जाने से बचें व सामाजिक दूरी बनाए रखें। इसी के साथ आज की worksheet पूरी होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।